हलो एन वेलकम तू इजी लर्निंग स्मार्ट लर्निंग Microsoft Word का यह जो लेक्षर है इस लेक्षर में Word Processing 2016 का हम डिटेल में अध्यत करेंगे इस लेक्षर में मैं आपको यह बताऊँगा कि software Word Processing के लिए अगर आप Google करेंगे Most Popular Software वर्ड का सबसे Most Popular Software होता है वर्ड इससे आज की तारिक पर वर्ड बोला जाता है पहले से Microsoft Word और वर्ड परसेसिंग के लिए सबसे फेमस software यही बनाए गया है यह एक ऐसा application program है जिसके तुरू आप बहुत सारे प्रकार के documents को create कर सकते हैं जैसे कि letters हैं, flyers हैं और reports हैं letters का मतलब हम जब किसी का आविदन लिखते हैं, flyers का मतलब यदि हमें कुछ से को चिट्थी लिखनी हो और reports मतलब अगर हमको कोई report तेयार करनी हो, तो हम इस software का इस्तमाल करते हैं यह बात हमें बहुत अच्छे से मालूम होनी चीए कि word processing का कोई भी version हो चाहे 365 office आप यूज करें या Google का docs आप यूज करें या फिर आप word processing के लिए कोई भी software इस्तमाल करें सभी की working लगभग एक जैसी होती है पर केवल इतना होता है कि जो file format है वो केवल डिफर होता है अब यहां पर file format क्या होता है यह भी आप समझ लें file format का मतलब होता है computer केवल उसी file को समझता है जिससे संबंदी उसके पास software मौझूद हो जैसे कि हमारे सरनेम होते हैं जैसे मेरा सरनेम है हाश्मी किसी का सरनेम होता हूँ या किसी का सरनेम है सिन्हा तो इससे हमें यह पता चलता है कि इसकी cast या tribe क्या है उसी तरीके से computer को जब आपको इस software install करके दे देते हैं जैसे आपने word install कर दिया तो word से related जितनी भी files है जैसे doc है text है या फिर rtf है यह सभी के सभी format जो है वो word processing software को known होते हैं अब इसके लिए आप चाहें तो word use करें या इसके लिए चाहें तो आप google docs या फिर office 365 या open office writer ऐसे किसी भी software का स्तमाल कर सकते हैं वर्ड का जो interface होता है हम उसके बारे में बात करेंगे यह MS office word 2016 का interface है तो जब आप word के screen को open करते हैं open करने के बाद में आप यहां पर सबसे पहले देखते हैं कि आप blank document और यहां पर कुछ templates को create कर सकते हैं अब यहां पर सवाल आता है कि template क्या होता है template एक ऐसी चीज होती है कि आपके पास में एक बना बनाया पहले से model तैयार होता है इस model को केवल आपको modify करना है जैसे कि आप अगर bio data बनाना चाहते हैं अपना शादी के लिए या फिर किसी job के लिए आप resume तैयार करना चाहते हैं तो आप यहां पर type करेंगे search for online tablets वाली text box में resume इस time पर आपका online होना जरूरी है और जैसे ही आप यहां पर resume या bio data type करेंगे तो आपके पास एक बना बनाया आपकी photograph के लिए और आपकी detail लिखने के लिए बहुत सारी चीज़ें आ जाएंगी जिसको आपको केवल क्या करना है एडिट करना है और कुछ भी नहीं करना है तो आप single page में या multiple pages में इस template को create कर सकते हैं एक चोटा सा example देखेंगे जैसे example के लिए अभी मैं online हूँ और यह मेरा MS Office का latest version है अब यदि मैं इसमें डालता हूँ माल लीजिए अब जो भी नाम यहां पर डालेंगे वह नाम यहां पर आपके लिए आजाएगा आपको जो भी ऑपटेश्ण करने के बाद आप इसे change करके अपनी फोटो चेंज कर लीजिए आप जो भी नाम यहाँ पर डालेंगे वो नाम यहाँ पर आपके लिए आजाएगा आपका जो भी ऑब्जिक्टिव हो जितना भी एक्स्पिरियंस इसकल्स एक्सक्रा आप सारी चीज़े डाल सकते हैं और इसे सीधा प्रिंट निकाल सकते हैं तो यह काम होता है आपका कि कणे और चám Liberate Déo को भी इप टाइटल है रिकाए इब्ग्रश लिखा और यहाँ पर इस रिद्श्टि पार्टिके earlier काड़ बनाना हो यह पर आपको कहए इनवानानी हूँ कुछ बिजन रेक करना हो आप सब्सकीयो Зब्सकेर कर सकते में फिर आता है आपका blank page overview अगर आप किसी blank page में selection करते हैं तो आपके पास में इसमें margins होती हैं और यह जो cursor आपको दिखाई दे रहा है चोटा सा इसके left side पे आप नहीं लिख सकते हैं क्योंकि यह भी क्या है इसकी margin है तो जब आप word office software का इस्तमाल करते हैं तो आपके पास में 4 तरह की margin अवेलेबल होती है left right top और bottom इस स्थान पे आप लिख नहीं सकते लेगिन आप इसका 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 इसकी दूसरी चीज़ के लिए जैसे कि page number हो गया आपका title हो गया या cover का जो भी आपका नाम लिखना है जैस इसे हम कहते है ribbon ribbon इसे इसलिए कहा जाता है कि ribbon जिससे हम चोटी बानते हैं इसी तरीक या फिर कार को सजाते हैं या किसी गुल्दस्ते को सजाते हैं उसी तरीके से यह MS Office का ribbon है पहले इसे menu के रूप में दिया जाता था menu का मतलब आपके पास में पहले drop down menu आया करता था लेक इसके बाद में ribbon में जितने भी टैप्स हैं जैसे कि home tab है इससे आपको क्या मिलता है कि आप जितने most commonly used commands है जैसे कि आपको माल लिजे cut copy paste करना है तो यहां पे cut है copy है paste है आपको font size change करना है या फिर आपको numbering करनी है या फिर आपको अपने paragraph की style बनानी है इससे related किसी भी चीजियों को आप बनाने के लिए home tab कर सकते हैं इसके बाद में home tab के बाद में आपका आता है insert tab insert tab का मतलब है कि यदि आप किसी चीज़ को insert करना चाहते हैं for example cover page हो गया blank page हो गया page break हो गया table हो गया pictures हो गया इन सभी चीज़ों में से किसी भी एक चीज़ को अगर आप insert करना चाहते हैं तो आप insert tab का use कर सकते हैं फिर आपका आता है design tab, design tab से आप अपने particular document का design को decide कर सकते हैं इसके लिए एक example देखेंगे जैसे मैंने यहां पर word को open किया हुआ है तो जैसे मैंने वहां पर word को open किया हुआ है आप देखेंगे अगर मैं design में जाओंगा तो मेरे को यहां पर different designs मिलेंगी यह design actually में design templates होते है कि अगर मैं यहां पर title type करूं जैसे मैं यहां पर type करता हूं computer और type करता हूं सब्सक्राइब करता हूं computer is an electronic device अब देखेंगे आप यहां पर कि अगर मैं इसको all select करके किसी भी particular design में selection करता हूं ठीक है तो यह इसके साब से मुझे अलग अलग preview दिखाता है तो यह होता है आ अगर आपको color choose करना हो या कोई भी ऐसी चीज़ चूज करनी हो तो आप यहां पर design template कर सकते हैं जिस सरीके से हम आप वर्ड के पूरे document का template design करते हैं वैसे आप यहां पे design का template भी decide कर सकते हैं यहां पर theme सब्सक्राइब कि किस सरी के आपको theme बनानी है इसमें आपका font जो है heading style title style जब एक particular document completed हो आपके पास में तो आप उसको पूरा change करने के लिए इसका स्तमाल कर सकते हैं फिर आपका आता है इसके बाद आपका आता है layout tab layout tab का मतलब होता है जिससे आप अपने particular document का layout को decide कर सकते हैं जो आपका page है जिस तरी किसा आप print करेंगे for example आप यहां पे जहां आपको decide करनी हो number of columns decide करना हो कितने page breaks है किते line numbers है hyphenation है indentation है spacing है यह सारी चीज़ें आपकी layout से decide होती है इसके बाद मैं आता आपका references tab यह जो scholars होते हैं research scholars होते हैं उनके लिए सबसे बहतरीन tab होता है references tab references tab के तुरू आप यदि मालीजे कोई book लिखे हैं और book का आपको index बना सकते हैं इसके लिए आप मेरे word वाली playlist में जाके references tab का वीडियो ज़रूर देखें YouTube में आपको मेरे channel पर मिल जाएगा इसमें आपको detail में references tab के बारे में जानकरी मिलेगी in short references tab से आप एक particular का पूरा book बना सकते हैं आपको केवल editing करनी है editing करने के बाद बाकी सारा काम आपको word पर छोड़ देना है इसके लिए बहुत अच्छी ट्रेनिंग आपको मिल जाएगी मेरे channel पर मेलिंग स्टैब जो होता है यह आपको email करने के लिए या particular envelope में printing करने के लिए या labels बनाने के लिए जैसे हम name plate जी से बोलते हैं जिसमें नाम लिखते हैं इस तरीके की चीज़ों बनाने के लिए mail merge का इस्तमाल किया जाता है इसमें सबसे पहले एक चोटा सा database किया जाता है जिसमें आप अभी नाम लिख ले इन database को इंपोर्ट करने के बाद में आप document में लेके आते हैं और इस से पूरी सेटिंग होती है इसकी इस particular mailing tab से और यहां से आप जाके mailing tab को document को पढ़के मतलब आप सुनना चाहते हैं तो आप अगर read aloud में क्लिक करेंगे तो यह आपको पूरा आपके speaker में जो भी आपको home theater उसमें सुनाई देगा इसके accessibility अगर आपने passport दिया है इसको translation करना हो कोई language में convert करना हो कोई comment करना हो इस तरीकी की चीज़ों को डालने के लि अगर जो document अगर आपने माल लेजिए multiple documents create करके रखा हुआ है एक time पे इन सभी को open किया हुआ है और इसमें से अगर आप switching करना चाहते हैं तो आप इससे स्विच कर सकते हैं आप इससे different layouts देख सकते हैं अपने document के जैसे read mode है print layout है web layout है इसके मैं आगे आपको example दिखाऊंगा कि जैसे view के अंदर में view के बाद में format tab भी है यहाँ पे format tab में क्या करते हैं आप इसमें formatting कर सकते हैं जिसके आप insert tab से इसको थोड़ा सा similar देखेंगे तो यहाँ पे आपको जितने भी different kinds of shapes हैं यह आप insert कर सकते हैं अब इसके बाद में आता है quick access toolbar word का quick access toolbar होता है इसके through आप आप क्या कर सकते हैं आप अगर कोई अपना खुद का add करना चाहते हैं आप जैसे आप उपर में देखा होगा अब यह तक अपने ध्यान दिया होगा कि यहाँ पर भी कुछ भी नहीं था लेकिन अगर आप कोई particular quick access toolbar को यहाँ करना चाहते हैं जैसे spelling and grammar का regular इस्तमाल करना हो वर्ड में रूलर भी होता है जिसके तुरू आप अपने वर्ड के size का left से या top से आप अपना size देख सकते हैं जैसे यहां से आप देखेंगे कि इतना एक इंच है इसका मतलब यह है कि अगर मैं आप लिखता हूँ अपना नाम तो मेरा नाम जो है लगबग एक इंच से कम जगह में आ गया और यहां से आप देखेंगे हाफ इंच के आसवास में मुझे जगह लगी तो आप इस प्रकार से फॉंट के points के इसाफ से पना design ले सकते हैं रूलर में यह भी है कि अगर आप रूलर को on and off करना चाहते हैं तो view और tab में जाके यहां से रूलर में देखें और इसे on and off कर सकते हैं फिर आता आपका document के views में detailing कि इसमें read mode, print mode और web mode यह तीनों mode आपको नीचे status bar में भी दिखाई देते हैं इसमें आप अगर read mode में जाएंगे तो आपके वल डॉकुमेंट को पढ़ पाएंगे और अगर आप यहां पे प्लेयर पट्रत नवाएंगे तो यह आपको पढ़के भी सुनाएगा print mode में जब आप इसे print करेंगे तो आपका page जो है वो किस तरीके से दिखाई देगा यह आपको दिखता है print mode में web layout mode का मतलब होता है कि यह आप अगर इसे website में publish कर देंगे तो किस तरीके से आपका जो page है वो website में दिखेगा यह आप web layout में जाके देख सकते हैं उसके बाद में आता है आपका insertion point यह एक ऐसी blinking vertical line होती है जो आपके document में दिखते रहती आपको तो यह जो इसका मतलब क्या होता है कि आप यहां से लिखना चालू करेंगे जब भी आपको line दिखे का मतलब है कि जब भी आप keyboard को प्रेस करेंगे तो आपका जो writing है वो इसी आगया जाएगी और यह blink करने लगेगी इसे हम क्या बोलते इंसर्चन पॉइंट इसके बाद में आता है कि जैसे यहां पर और example दिख रहे हैं जैसे मैं आपको बताया हूं उसी तरीके से यहां पर दिखाई दे रहे हैं कि आप जो भी यहां पर प्रेंट करेंगे वो करना हो तो आप उसरीट को मैन² पुट करके मेनले प्लेक मेशुस करके Oh अगर आपको सेलेक्षिन मनाना हो तो म को यहां लेड़ हैं और यहां से लेकिमाव इस तरशीएस हैं या थो श्ट के सात्में सब्सक्राइब करें यहां पर उसके रहे चाना है। के इसके बाद में आता है आपका सेलेक्टिट टेक्स्ट में आप क्या-क्या ओप्रेशन कर सकते हैं तो स्वेक्टिंग्-टेक्स में आप जबभी कोई त्रफ सवेंगे तो यहां पे आपके पास में हमेशा एक मैंनियॉ आजाएगा इसका मैं आपको डेमो दिखाता हूं कर सकते हैं तो यह है आपका selecting text में आगे कि copy paste करना बहुत आसान काम होता है आप किसी भी text को सबसे पहले select करें copy करें यह copy का छोटा सा icon मना हुआ है या तो फिर आप keyboard से control c दबाएं और paste करने के लिए या तो इस icon पे click करें या तो फिर control v दबाएं multiple time सब्सक्राइब कर सकते हैं एक बर copy करने के बाद है सब्सक्राइब इसके बाद में प्कार आथा कि कैसे चेंज करते हैं तो friendship कर आप तो पॉन्ट डैलोग बॉक्स में जाके आप इसके फॉन्टकों चेंज कर सकते हैं इसमयं से अब कोई भी एक नाम चुल लीजे आपका काम हो जाएगा दन आता है आपका चेंजिंग फांट साइज यहां से चेंज होता है यह पॉइंट्स में होता है एक इंच में लगभग 300 300 points होते हैं तो यह जो points हैं इससे मिला के हमारा बनता है एक particular character font size को change करने के बाद में आता है font का color तो अगर आपको color change करना हो आपकी लिखावड का आपकी लीपी का तो आप यहां से color को text का color को यहां से change करते हैं text के background color को यहां से change करते हैं और अगर आपको outline मनाना हो या इसका size change करना हो तो इस पूरे के पूरे को आप यहां से increase यह अप arrow से increase या down arrow से decrease कर सकते हैं कि लाइक इस कि इसके बाद भी आता है text का alignment text के alignment चार तरीके के होते हैं left center right और justify तो left करने का मतलब आपका जो text है वो left align होगा right से right align हो जाएगा center से center में आगा और justified का मतलब दोनों साइड से बराबर हो जाएगा मतलब left से और right से यह बराबर रहेगा कि पेज का orientation का मतलब होता है कि आप इसमें portrait या landscape मतलब आपका पेज जो है वो खड़ा रहेगा या फिर आड़ा रहेगा या आप डिसाइड कर सकते हैं size में आपको different sizes दिखेंगी तो इस तरीके से word का introduction यहाँ पर समाप्त होता है उम्मीद या lecture आपको पसंद आया होगा यदि पसंद आया हो और आपका अगर कोई सवाल हो तो हमें comment box में जरूर बताएं चैनल को subscribe करना न भूलें इस वीडियो को share करना न भूलें और ऐसे ही interesting वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को देख परिए thank you very much see you on the next video